नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। जैसे कि आप जानते हो, हम प्रैक्टिस श्रृंखला बना रहे हैं और इन्वायरमेंट की ये अगली प्रैक्टिस श्रृंखला के साथ में आज उपस्थित हैं। बहुत अच्छे क्वेश्चनों का संग्रह है, कृपया मेरे वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि आप छोटे अक्षरों के कारण वीडियो पूरा नहीं देखते हैं, परंतु इसमें बहुत अच्छे से मैं क्वेश्चनों को बना रहा हूँ, ठीक है। तो कृपया मेरे वीडियो को पूरा देखें और समझने की कोशिश करें, क्योंकि बहुत अच्छे क्वेश्चनों का निचोड़ है। आप लोग क्या करते हैं, तीन से चार पाँच क्वेश्चन देखने के बाद में छोटे वर्डों के कारण में दो चार स्टूडेंट ने बोला मुझे कि छोटे वर्ड दिख रहे हैं सर, इस वजह से हम नहीं देख पा रहे हैं। तो परंतु आप समझने की कोशिश कीजिए, मैं पीडीएफ से पढ़ा रहा हूँ इसलिए बड़े वर्ड नहीं आ पा रहे हैं, ठीक है। तो थोड़ा कॉपरेट कीजिए। चलिए अच्छे अच्छे क्वेश्चनों की श्रृंखला आगे बढ़ते हैं। हम पहला क्वेश्चन देखते हैं हम, निम्नलिखित में से कौन सा विशेष रूप से सामाजिक दक्षता के अंतर्गत आता है? बहुत ही अच्छी बात है ये। सामाजिक अंतर्गत, सामाजिक दक्षता के अंतर्गत क्या आता है आपको बताना है। एक तो स्वमूल्यांकन आता है, मतलब खुद का मूल्यांकन, दूसरा चर्चा और बातचीत कर पाना, या तीसरा सूचना का कुशल उपयोग, या चौथा अवलोकन। तो आपको बताना है इसका आंसर सामाजिक दक्षता के अंतर्गत क्या आता है। तो इसका जो आंसर होगा ये होगा दूसरा, बातचीत, चर्चा और बातचीत कर पाना। ये क्या है, सामाजिक दक्षता के अंतर्गत आता है। बहुत ही अच्छा ये कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन था, ठीक है। ऐसे ही मैं क्वेश्चन लाता हूँ आपके लिए, ठीक है, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आपको देखने मिलने वाले हैं एग्जाम में, ठीक है। आगे चलिए देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक कांच का कक्ष या चैम्बर है जिसमें पौधों को सूर्य के प्रकाश की गर्मी प्रदान करने के लिए उगाया जाता है? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो इसका जो उत्तर होगा आपका, सॉरी, चलिए तो ये ऑप्शन को देखते हैं हम। ग्रीन हाउस, वृक्षारोपण कक्ष, सूरज की रोशनी कक्ष या ग्लास हाउस। तो जो इसका उत्तर होगा ये होगा ग्रीन हाउस। क्या होगा? ग्रीन हाउस इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपको बताना है अगला क्वेश्चन में खो खो का जो खेल था, खो खो के खेल की शुरुआत किस देश से हुई थी? आपको बताना है भारत, श्रीलंका, मले, मलेशिया या फिर चीन। किस देश से हुई थी बेटा बताना है आपको खो खो के खेल की शुरुआत, है ना। तो खो खो के खेल की जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी अपने भारत से। कहाँ से हुई थी? अपने भारत से खो खो के खेल की शुरुआत हुई थी। ऐसे ही बहुत मस्त मस्त क्वेश्चन है, ठीक है। आगे चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। आप बिल्कुल सरल क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रबी की फसल है बताना है आप। तो पहला गेहूं ऑप्शन है, मटर है, फिर मूंग है, फिर ग्राम है। तो बताइए इसका जो ऑप्शन का उत्तर क्या होगा। रबी की फसल नहीं है, सॉरी है बोल दिया था मैंने, नहीं है बताना है आपको। गेहूं तो है, मटर तो है, मूंग और ग्राम। तो आपको बता दूं यहाँ पे रबी की जो फसल नहीं है ना, वो नहीं है मूंग।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखिए कौन सा उपग्रह भारत का पहला स्वदेशी भूस्थिर संचार उपग्रह है? तो इसका, इसके ऑप्शन देखिए, एप्पल, ऑरेंज, रेड या फिर ग्रेप। तो इसका आंसर आपको बताना है कि कौन सा उपग्रह भारत का पहला स्वदेशी भूस्तर संचार उपग्रह है। तो ये होगा आपका एप्पल। क्या होगा? एप्पल क्या होगा? पहला स्वदेशी भूस्तर संचार उपग्रह होगा। चलिए अगले क्वेश्चन में की ओर बढ़ते हैं हम। बताइए अगला क्वेश्चन का आंसर, चावल को पॉलिश करने से कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है। चावल को जब हम पॉलिश करवाते हैं तो कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? एस्कॉर्बिक एसिड, कैल्सीफेरॉल या फिर एक्सोरोफाइट या फिर चौथा थायमिन। तो इसका जो आंसर होगा आपका, चावल को पॉलिश करने से कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है, तो ये होगा आपका ऑप्शन उत्तर थायमिन। कौन सा? Thiamine. Vitamin B, vitamin B आपको बी वन क्या होगा, यहाँ से चावल की पॉलिश करने से चावल से थायमिन हट जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, पानी में उच्च जैव रासायनिक ऑक्सीजन मांग की ओर जाता है, तो भंग ऑक्सीजन बढ़ाएँ, भंग ऑक्सीजन घटाएँ या प्रकाश संश्लेषण की दर में वृद्धि या फिर ऑप्शन डी आपका होगा जलीय पौधों का अधिक जन्म। तो इसका जो उत्तर होगा ये होगा भंग ऑक्सीजन घटाएँ। क्या होगा उत्तर? भंग ऑक्सीजन घटाएँ। पानी में उच्च जैव रासायनिक ऑक्सीजन मांग की ओर भंग ऑक्सीजन घटाएँ। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी विधि कर, करके सीखने पर आधारित नहीं है? करके सीखने पर आधारित नहीं है। देखिए प्रदर्शन, प्रदर्शन तो बिल्कुल है, ये तो बिल्कुल होगी करके सीखने पर आधारित है ना। उसके बाद दूसरा देखिए परियोजना, परियोजना भी है, समस्या समाधान ये भी है। अब करके सीखने पर आधारित जो नहीं है वो है व्याख्यान विधि। क्या है? व्याख्यान विधि करके सीखने पर आधारित नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, सामान्य जल की अपेक्षा सीवेज जल का तापमान होता है। बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, आखिरी अंत तक बने रहें। ऐसे क्वेश्चन आपको बहुत ही कम देखने मिलेंगे क्योंकि मैं बहुत छाट छाट के ये क्वेश्चन लाया हूँ आपके लिए। जैसी भी विसंगतियाँ हैं, जैसे भी देखने में प्रॉब्लम है, परंतु आप वीडियो पूरा देख के जाओ क्योंकि आपको बहुत बहुत लाभ मिलने वाला है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आपको बहुत ही रियर है कि आपको देखने मिले। मैंने बहुत अच्छे से छाट कर लाया हूँ ये क्वेश्चन, ठीक है। सामान्य जल की अपेक्षा सीवेज जल का तापमान होता है थोड़ा कम, थोड़ा ज़्यादा, सामान। चलो तीन ऑप्शन में से ही इसका उत्तर बताइए। सामान्य जल जो होता है, सामान्य जल की अपेक्षा सीवेज जल का तापमान होता है, तो ये जो इसका आंसर होगा ये होगा थोड़ा ज़्यादा। क्या होगा? थोड़ा ज़्यादा। तापमान क्या होता है उसका? थोड़ा ज़्यादा होता है।
अगला क्वेश्चन देखिए, जैव विविधता शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? किसने किया था बताइए? न्यूटन ने किया था, वाट वाल्टन जी रॉसेन ने किया था या वॉटसन ने किया था? चलिए इसका उत्तर बताइए क्या होगा, तीनों में से ही बता दीजिए इसका उत्तर क्या होगा। इसका जो उत्तर होगा वो होगा वाल्टर जी रॉसेन। ये जो वैज्ञानिक थे इनने जैव विविधता शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया था, ठीक है। Walter G Rosen, Walter G Rosen, बार बार पढ़ करके इसको याद करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास, प्रतिक्रिया के लिए मजबूत ना होने पर भी चूहा भूल भुलैया में भागना सीख जाएगा, यह खालिस्तान में ऐसा होता है। बताना है आपको इसका उत्तर किस अधिगम में होता है, इसका उत्तर आपको बताना है, ठीक है। बाल विकास शिक्षा शास्त्र से रिलेटेड क्वेश्चन ये, ठीक है, शिक्षा शिक्षण शास्त्र से रिलेटेड का क्वेश्चन है। परीक्षण और त्रुटि अधिगम, दूसरा अंतर्दृष्टि अधिगम, तीसरा गुप्त अधिगम या चौथा वातानुकूलित अधिगम। तो इसका जो आंसर होगा, इसका आंसर होगा गुप्त अधिगम। गुप्त अधिगम इसका आंसर हो जाएगा। प्रतिक्रिया के लिए मजबूत मजबूत ना होने पर भी चूहा भूल भुलैया में भागना सीख जाएगा, यह गुप्त अधिगम में ऐसा होता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, सीसीई में यह देखा गया है कि खालिस्तान पर अत्यधिक बल दिया जाता है। सीसीई, सीसीई में क्या देखा गया है, सबसे ज़्यादा बल किस पर देते हैं? सीखने का आकलन या फिर सीखने का पर आकलन या फिर सीखने के रूप में आकलन या फिर सीखने के लिए आकलन। तो जो इसका उत्तर हो जाएगा ये होगा सीखने का आकलन। सीखने का आकलन पर अत्यधिक बल दिया जाता है सीसीई में। काय में? सीसीई में सीखने का आकलन पर बल दिया जाता है, याद रखना। निम्नलिखित में से कौन सी घटना नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के ऑक्साइड में परिवर्तित करती है? तो इसका उत्तर बताना है, ग्रीन हाउस प्रभाव, बिजली, महासागर या बारिश। तो इसका जो उत्तर होगा ये होगा बिजली। क्या होगा इसका उत्तर? बिजली होगा। नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के ऑक्साइड में परिवर्तित करती है बिजली। बताइए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे मानव निर्मित पारिस्थितिकी तंत्र माना जाता है? पहाड़ों को, महासागर को, नदमुख को या फिर फसल क्षेत्र को? तो बिल्कुल ये तो सरल क्वेश्चन है कि भाई मानव निर्मित जो पारिस्थितिकी तंत्र है वो होगा हमारा सबसे लास्ट में फसल क्षेत्र। क्या होगा? फसल क्षेत्र को हम मानव निर्मित पारिस्थितिकी तंत्र मानते हैं। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। निम्नलिखित में से कौन वातावरण में ग्रीन हाउस गैस में वृद्धि नहीं करता? ग्रीन हाउस गैस में वृद्धि नहीं करता वो बताना है आपको, ठीक है। वनोन्मूलन, जीवाश्म ईंधन का जलना, जनसंख्या में वृद्धि या भारी बारिश। तो क्या है जो ग्रीन हाउस गैसों में वृद्धि नहीं करता? तो आपको इसका आंसर बताना है। इसका जो आंसर होगा ये होगी भारी बारिश। क्या होगा? भारी बारिश। भारी बारिश कभी भी याद रखना ग्रीन हाउस गैसों में वृद्धि नहीं करता है, ठीक है।
बताइए अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है, ओ सॉरी, इनमें से कौन सा राष्ट्रीय उद्यानों में प्रतिबंधित गतिविधि नहीं है? तो वृक्षारोपण, चराई, अवैध शिकार या फिर फोटोग्राफी। तो ये फोटोग्राफी जो है वो आपकी अवैध नहीं मानी जाती, आप फोटोग्राफी कर सकते हो, ठीक है। राष्ट्रीय उद्यानों में प्रतिबंधित गतिविधि नहीं है फोटोग्राफी, फोटोग्राफी आप कर सकते हो, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिए, हर चर्चा, हर चर्चा लक्ष्योन्मुखी होती है, एक शिक्षक के दृष्टिकोण से इस कथन का अर्थ है। तो इस कथन का अर्थ डायरेक्ट उत्तर बताता हूं मैं, इसका शैक्षिक उद्देश्य विषय से जुड़ा हुआ है। क्या है? इसका शैक्षिक उद्देश्य विषय से जुड़ा हुआ है, इसका उत्तर हो जाएगा।